आईपीएल 2019 के बीच खेला गया फाइनल मुकाबला Csk vs mi के बीच खेला गया, जिसमें एमआई ने पहले टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। एमआई ने फुल स्कोर एक सौ उनचास रन पर आठ विकेट बनाकर ऑल आउट हो गए, जिसमें मुंबई इंडियंस की तरफ़ से कुछ बेहतरीन प्रदर्शन हुए, जिसमें ईशान किशन ने उनतीस रनों की पारी खेली, जबकि दूसरे ओपनर एमआई के कप्तान रोहित शर्मा ने मात्र पंद्रह रन बनाकर आउट हो गए, जबकि तीसरे बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव ने मात्र पंद्रह रन ही बनाकर आउट हो गए, जबकि चौथे बॉलर हार्दिक पांड्या ने सोलह रनों की पारी खेली, जबकि पाँचवें पाँचवें बैट्समैन एमआई की तरफ़ से कायरन पोलार्ड ने सबसे अधिक इकतालीस रनों की आतिशी पारी खेली। इस तरीके से एमआई का फुल स्कोर एक सौ उनचास रन पर आठ विकेट हो गया। चेन्नई सुपर किंग को जीतने के लिए 150 रन का टारगेट मिला। चेन्नई सुपर किंग की तरफ़ से कुछ बेहतरीन बॉलिंग स्कोर कार्ड देखते हैं, जिसमें दीपक चाहर ने सीएसके की तरफ़ से तीन विकेट लिए, जबकि शार्दुल ठाकुर ने सीएसके की तरफ़ से दो विकेट हासिल किए और अंतिम विकेट, पांचवा विकेट इमरान ताहिर ने भी दो विकेट हासिल किए। इस तरीके से चेन्नई सुपर किंग ने फाइनल मुकाबले में दूसरी तरफ़ से बल्लेबाजी करते हुए मात्र एक सौ अड़तालीस रन पर सात विकेट बनाकर यह मैच एक रनों से हार गई। सीएसके की तरफ़ से डुप्लेसी ने 26 रनों की पारी खेली, जबकि सीएसके की तरफ़ से शेन वाटसन ने सबसे अधिक 80 रन बनाकर आउट हो गए, जबकि सीएसके के तीसरे बैट्समैन सुरेश रैना ने आठ रनों की पारी खेली। सीएसके की तरफ़ से रविंद्र जडेजा ने मात्र पाँच रनों की पारी खेली और आउट हो गए। छठे नंबर पर सीएसके के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने दो रन बनाकर रन आउट हो गए। इस तरीके से सीएसके का फुल स्कोर एक सौ अड़तालीस रन पर सात विकेट हो गया और एक रन से मैच हार गए। एमआई की तरफ़ से कुछ बॉलिंग स्कोर कार्ड हम देखते हैं। जसप्रीत बुमराह ने बहुत ही अच्छे प्रदर्शन किया, चार ओवर में चौदह रन देकर दो विकेट हासिल किए, जबकि एमआई की तरफ़ से लसित मलिंगा ने एक विकेट हासिल किया और हार्दिक पांड्या के भाई कृणाल पांड्या ने एक विकेट हासिल किया और राहुल चाहर ने भी एक विकेट हासिल किया। इस तरीका से एमआई ने यह मैच एक रनों से जीत गया और 2019 का फाइनल विजेता टीम भी एमआई बन गया।